गूदपूर सैनिको 1 rank 1 pension ORP3 के उपर अप्डेट आ ही गिया जी हाँ पेंचन धारक पपेंचन भूगियों को जिस दिन का और जिस पल का इंतिजार था इंतिदार हुआ खतम जी हाँ पेंचन भूगियों ने जीती ORP3 की जंग यहां पर पूरी news निकल के आगिया है अरोप 2 की गतिविध्या बढ़ गी है तेज हो चुकी है सभी पेंचन धारक वा पेंचन भोगी जो और यूप 1 पी 3 का वेट कर रहे थे कि कब होगा कैसे होगा कितना मिलेगा किस रेंग को फीटमेंट फेक्टर क्या रहने वाला है मिनिमम मैक्सिमम और आप लोग का एक और डाउट है की O.R.O.P. 3 आप लोग का pre 2006 और post 2006 को लेकर और formula को लेकर भी बहुत बड़ा confusion है जो कि सारा कुछ हम बताएंगे दिखाएंगे समझाएंगे उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब निकिया तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें साथ सत्य करना ना भूले सबसे पहले जितने भी हमारे भूतपूर सैनिक समाज कमीटी और हमारे एक्सोरिस्वन पैंशन रेटारिडमन फोजी भाईयों को राम राम ओ आर ओ पी वन रेंग वन पैंशन का तिसरा चरण एक साथ दो हजार चौवविस से सुरू हो चुका है इसमें बहुत सारी इशूस के उपर हम बात करने वाले हैं जैसे कि हर पांच साल में रिविजन होना है तो पैंशन टेबल क्या रहने वाली है गौवर्मेंट का क्या रिस्पॉंस है और ओर ओर ओपी 3 कब एरियर इसका डिस्वर्स होगा मतलब भुगतान होगा सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि कैबिनेट की तरब से भी एप्रूव मिल चुका है डिपार्टमेंट ओफ एक्स हरिस्मेंट और वेलफियर ने भी आप लोग को बता है कि एक लेटर निकाला है और उसके बाद संसत में गुंजी OROP 1 rank 1 pension की news और वहां भी approval देखने को मिला मतलब भुगतपूर से निकों को इसवार positive news है कि आप लोग का OROP जल्द ही आपको देखने को मिलेगा तो लेटेस्ट नियूस थी जय हिंद जय भार